So hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आपने MANOJ DEY के वीडियो देखे होंगे। अभी जो MANOJ DEY thumbnail बना रहे हैं उनका एक फ़ोटो रहता है और उसके पीछे एक लेयर जैसा दिखाई देता है, आप साइड में देख सकते हैं। तो अगर आपको भी ऐसे thumbnail बनाने हैं, MANOJ DEY और टेक्निकल योगी की तरह thumbnail अगर बनाने हैं, तो मैं आपको इस video में बताऊंगा। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आप पिक्सल लैब की मदद से उसे बना सकते हैं। पिक्सल लैब आप सबके पास होगा ही, अगर नहीं है तो आप प्ले स्टोर से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। पिक्सल लैब से प्रोफेशनल thumbnail बना सकते हैं। तो दोस्तों, अभी मैं आपको बताऊंगा कि आप पिक्सल लैब से MANOJ DEY की तरह और टेक्निकल योगी सर की तरह कैसे thumbnail बना सकते हैं। तो आइए चलते हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर।
तो friends, सबसे पहले आपके पास आपका एक फ़ोटो होना चाहिए और फ़ोटो कैसा होना चाहिए, वो फ़ोटो के पीछे ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं होनी चाहिए। फ़ोटो के पीछे का बैकग्राउंड एकदम प्लेन होना चाहिए। जैसे इसका देखिए ब्लैक है, इसका देखिए वाइट है। थोड़ा बहुत अगर बैकग्राउंड में कुछ है तो चल जाएगा। तो ये देखिए पूरा सफ़ेद है, इसके पीछे थोड़ा सा थोड़ा सा कुछ काला दिखाई दे रहा है, वो हट जाएगा। वो कैसे हटाना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए एक फ़ोटो आपके पास होना चाहिए। उसके बाद आपको जाना है क्रोम में। क्रोम में जाने के बाद आपको नया टैब लेकर यहाँ पर मैं गूगल में जाता हूँ। तो गूगल में लिखना है रिमूव डॉट बी जी। यहाँ पर देखिए रिमूव डॉट बी जी आपको लिखना है और इसको सर्च कर देना है और ये वेबसाइट ओपन होगी। तो देखिए अभी वेबसाइट ओपन हो चुकी है दोस्तों। यहाँ पर हमें क्लिक करना है, अपलोड इमेज पर हमें क्लिक करना है और हमारे जो फ़ोटो लेना है उसको सिलेक्ट करके यहाँ पर ऊपर डन लिखा है, डन पर क्लिक कर देना है। हमारी इमेज अपलोड हो रही है और इसका बैकग्राउंड पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा और ये पीएनजी बनकर हमारे पास आ जाएगी, उसको हम डाउनलोड कर लेंगे। देखिए इसके पीछे का भी बैकग्राउंड पूरा हट जाएगा, सिर्फ एक बस 10-15 सेकंड में पूरा बैकग्राउंड हट गया, आपने देखा। अब हम इस इमेज को डाउनलोड कर लेंगे दोस्तों। तो देखिए पूरा अच्छा फ़ोटो आ गया है। इसको हम डाउनलोड पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेंगे। मैंने डाउनलोड पर क्लिक किया और मेरा फ़ोटो अभी डाउनलोड हो चुका है दोस्तों। ये देखिए डाउनलोड हो चुका है। अब हमें जाना है पिक्सल लैब में। ओपन किया पिक्सल लैब, ये देखिए इस तरह से आ जाएगा। ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करके हमें साइज़, एक इमेज साइज़ पर जाना है और कस्टम पर क्लिक करके हमें यूट्यूब thumbnail पर क्लिक करके ओके कर देना है। तो हमारी thumbnail की साइज़ आ गई है। अब ऊपर कोने में प्लस पर क्लिक करेंगे और फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे और हमारा जो वो फ़ोटो है वो हम सिलेक्ट कर लेंगे। ये हमने डाउनलोड किया था तो इसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं। इसे थोड़ा छोटा करेंगे, आप जितना चाहे उतना कर सकते हैं, छोटा बड़ा।
दोस्तों आपको अच्छे से thumbnail बनाना है, मैं आपको सिर्फ इतना बता रहा हूँ कि फ़ोटो के पीछे वो लेयर कैसे लगाना है, उतना ही मैं बताऊँगा। बाकी thumbnail आपको सजाना है अच्छे से, मैं क्विकली आपको दिखा रहा हूँ। तो देखिए फ़ोटो आ गया है। अब प्लस पर क्लिक करके ड्रॉ पर क्लिक करेंगे दोस्तों हम। नीचे ड्रॉ लिखा है, ड्रॉ पर क्लिक करेंगे और ऊपर प्लस का आइकन है, वहाँ पर क्लिक करके हमें जूम करना है। देखिए जूम किया, फिर से उस जूम वाले पर क्लिक कर देंगे और ड्रॉ करना शुरू कर देंगे। वाइट कलर लेते हैं हम, नीचे कलर है बहुत सारे कलर्स। तो आपको फ़ोटो के सराउंड, फ़ोटो के आजू बाजू आपको ड्रॉ करना है दोस्तों। इस तरह से देखिए फ़ोटो के आसपास आपको इस तरह से ड्रॉ कर देना है। आप जो कलर चाहे वो कलर में कर सकते हैं, पतला मोटा सब कर सकते हैं। तो मैं आपको वाइट कलर में ड्रॉ किया इस तरह से। जूम पर क्लिक करके थोड़ा कम करते हैं साइज़ को, फिर से जूम पर क्लिक करके ड्रॉ करेंगे। ये देखिए मैंने पूरी बॉर्डर लगा दी है फ़ोटो के आसपास। अब राइट, राइट के निशान पर क्लिक कर देंगे हम, तो ये बन गया है। लेकिन ये फ़ोटो के ऊपर आ रहा है, हमें इसे फ़ोटो के पीछे भेजना है दोस्तों। तो अब क्या करेंगे, देखिए ये आ गया ऊपर, हमें इसको फ़ोटो के पीछे भेजना है। उसके लिए क्या करना है, देखिए बीच में जो राउंड दिख रहा है उस पर क्लिक करके टू बैक कर देना है। टू बैक किया तो वो देखिए फ़ोटो के पीछे चला गया। अब हम इस फ़ोटो को आगे पीछे कर सकते हैं, आपको जैसा अच्छा लगे वैसा आप कर सकते हैं दोस्तों। तो देखिए बिल्कुल manoj dey की तरह बैकग्राउंड हो गया पीछे का, देख सकते हैं बहुत ही आसानी से बन गया। आप जितना चाहे उतना यहाँ वहाँ कर सकते हैं। देखिए ये भी बहुत अच्छा लग रहा है ऐसा, ये भी बहुत अच्छा लग रहा है, ऐसे भी आप सेव कर सकते हैं। तो मैंने इसे जूम आउट कर लिया है, यहाँ पर क्लिक करके जूम आउट कर लिया है और इसे सेव करेंगे। ऊपर थ्री डॉट है, वहाँ पर क्लिक करके एक्सपोर्ट इमेज चौथे नंबर पर है, उसके बाद सेव टू गैलरी। तो एक एडवर्टाइज आती है, हमारा फ़ोटोज़ गैलरी में सेव हो चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा दोस्तों फ़ोटो सेव हो चुका है। आप धीरे से बनाइएगा, अच्छा बनेगा। मैंने बहुत जल्दी जल्दी बनाया इसलिए ऐसा दिख रहा है।
I hope friends कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपको ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस लाता रहता हूँ। तो बस मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।